Hello everyone, welcome to Currentpur. तो आज के डेली कर्रेंट अफेयर्स की सीरीज में हम लोग देखेंगे 20 फरवरी 2023 के कर्रेंट अफेयर्स को, और वीडियो में एंड तक बने रहें। वीडियो के एंड में 19 फरवरी 2023 के कर्रेंट अफेयर्स का हम लोग रिवीजन करेंगे और ये आपको सभी पीसीएस एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। तो चलिए देखते हैं आज का कर्रेंट अफेयर्स। क्वेश्चन है पहला कि किस टेनिस महिला खिलाड़ी ने लगातार दूसरी बार कतर ओपन खिताब जीता? आंसर है ऑप्शन ए ईगा स्वितायेक। विश्व की नंबर वन पोलैंड टेनिस खिलाड़ी ईगा स्वितायेक ने लगातार दूसरा कतर ओपन खिताब जीता। उन्होंने फाइनल में अमेरिका के जेसिका पेगुला को 6-3 6-0 से हराया। यह 2023 का उनका पहला खिताब था और उनके कैरियर का 12वां खिताब था। निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक सलमान रुश्दी द्वारा लिखी गई है? आंसर है इसका ऑप्शन डी, इनमें से सभी, क्विचोटे, विक्ट्रिसिटी और द सैटेनिक वर्सेस। द्विवार्षिक युद्ध अभ्यास दस्तलिक का चौथा संस्करण भारत और किस देश के बीच प्रारंभ हुआ? आंसर है ऑप्शन सी उज्बेकिस्तान। भारत और उज्बेकिस्तान के बीच। भारतीय थल सेना और उज्बेकिस्तान की थल सेना के बीच 20 फरवरी से उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में द्विवार्षिक प्रशिक्षण अभ्यास दस्तलिक का चौथा संस्करण आरंभ होगा। यह अभ्यास 5 मार्च तक चलेगा। संयुक्त अभ्यास का उद्देश्य उप परंपरागत परिदृश्य में विभिन्न अभियानों के जरिए सैन्य क्षमता बढ़ाना है। कतर द्वारा लगाए गए भारत के फ्रोजन सी फूड समुद्री खाद्य के आयात पर अस्थायी प्रतिबंध में किसकी पुष्टि करती है? आंसर है इसका ऑप्शन सी विब्रियो हैजा का। कतर ने भारत से फ्रोजन सी फूड के आयात पर अस्थायी प्रतिबंध हटा लिया है। इससे पहले कतर ने यह प्रतिबंध फीफा विश्व कप से ठीक पहले यानी कि नवंबर 2022 में भारत से कुछ खेपों से विब्रियो हैजा का कथित रूप से पता चलने के बाद लगाया गया था। कतर के अधिकारियों ने भारत को सूचित किया कि यह प्रतिबंध अस्थायी था और फुटबॉल आयोजन के लिए उनके देश में पर्याप्त परीक्षण प्रयोगशालाओं की कमी के कारण लगाया गया था। किसने रणजी ट्रॉफी 2022-23 का खिताब जीत लिया है? आंसर है ऑप्शन ए सौराष्ट्र ने। रणजी ट्रॉफी 2022-23 के फाइनल मुकाबले में सौराष्ट्र ने बंगाल को 9 विकेट से हराकर खिताब अपने नाम कर लिया है। जयदेव की कप्तानी में सौराष्ट्र दूसरी बार रणजी ट्रॉफी चैंपियन बनी। यूरोपीय देश जिसने पहली बार मासिक धर्म अवकाश मेंस्ट्रुअल लीव प्रदान करने वाला कानून पारित किया।
आंसर है इसका ऑप्शन बी, स्पेन। पीरियड्स के दौरान महिलाओं को अवकाश प्रदान करने वाला स्पेन यूरोप का पहला देश बन गया है। निम्नलिखित में से कहां 13 से 15 फरवरी तक वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2023 का आयोजन किया गया? आंसर है ऑप्शन डी, दुबई में। वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2023 दुबई में 13 से 15 फरवरी तक शेपिंग फ्यूचर गवर्नमेंट के तहत आयोजित किया गया। हाल ही में जारी ग्लोबल लेबर रेजिलियंस इंडेक्स 2023 में कौन सा देश टॉप पर रहा? आंसर है option A, Denmark. White shield ने ग्लोबल लेबर रेजिलियंस इंडेक्स 2023 लॉन्च किया, जिसमें कि डेनमार्क 80.2 अंक के साथ पहले स्थान पर रहा डेनमार्क, और दूसरा स्थान रहा स्विट्जरलैंड का, स्विट्जरलैंड का 79.02 अंक के साथ। तीसरा स्थान रहा जर्मनी का 78.46 अंकों के साथ, और चौथा स्थान रहा नीदरलैंड का 77.90 अंक के साथ। भारत की जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के अंतर्गत जी ट्वेंटी के वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंक के गवर्नरों की पहली बैठक 24 से 25 फरवरी 2023 को कहां आयोजित की जाएगी? आंसर है ऑप्शन डी, बेंगलुरु, कर्नाटक में। भारत की जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के अंतर्गत जी ट्वेंटी के वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंकों के गवर्नरों की पहली बैठक 24 से 25 फरवरी 2023 को बेंगलुरु, कर्नाटक में आयोजित की जाएगी। वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमन और भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर डॉक्टर शक्तिकांत दास संयुक्त रूप से इस बैठक की अध्यक्षता करेंगे। टीम इंडिया ने दुबई में आयोजित Asia mixed team badminton championship में कौन सा पदक जीता? आंसर है ऑप्शन सी, कांस्य पदक। दुबई में आयोजित Asia mixed team badminton championship के सेमीफाइनल में पीवी सिंधु के नेतृत्व वाली टीम को चीन से हार के बाद कांस्य से संतोष करना पड़ा है। तो चलिए अब 19 फरवरी 2023 के Current Affairs का हम लोग रिवीजन कर लेते हैं। जी ट्वेंटी मॉडल बैठक 17 फरवरी 2023 को कहाँ किया गया? तो ये किया गया नई दिल्ली में। उत्तर भारत का पहला परमाणु संयंत्र कहाँ स्थापित होगा? तो ये होगा हरियाणा के गोरखपुर में। जीएसटी परिषद की उनचासवीं बैठक की अध्यक्षता किसने की? वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने। 18 फरवरी 2023 को किस देश से 12 चीते को मध्य प्रदेश के कोनो राष्ट्रीय उद्यान लाया गया है? तो दक्षिण अफ्रीका से। किस देश ने भारत से फ्रोजन सी फूड यानी कि समुद्री खाद्य के आयात पर अस्थायी प्रतिबंध हटा दिया है? तो कतर ने। यूनिसेफ इंडिया के राजदूत हाल ही में किसे बनाया गया है? आयुष्मान खुराना को। एक्सीलेंस ऑफ जर्नलिज्म अवार्ड 2023 किसे प्रदान किया गया? तो अजय वर्मा को। हाल ही में भारतीय सेना ने किसे नया सेना उप प्रमुख नियुक्त किया है? तो ये किया है जनरल एम वी सुचेंद्र कुमार को।
18 से 20 फरवरी 2023 तक होने वाले कृषि दर्शन एक्सपो या कृषि मेले का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो ये हिसार हरियाणा में किया जा रहा है। श्री बलीपा नारायण भागवत के निधन, निधन जो है हाल ही में हो गया है, तो वो संबंधित थे किस चीज़ से? तो प्रसिद्ध यक्षगान गायक से। तो ये थे आज के current affairs. आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरूर करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। साथ ही अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको सबसे पहले सबसे सटीक डेली कर्रेंट अफेयर्स वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद।